21 अक्टूबर राश्ट्रिय एक दादिवस यानि की सरदार पटेल की जन्म जैन्ती के दिन हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदीजी स्टैट्यू अफ यूनिटी के वडिया से देंगे सरदार पटेल को श्रक्धांजनी और देश भर के 700 से जादा जिलों से लाखों लोग जुड़ेंगे साथ लेकर एक लक्षे एक भारत श्रिष्ट भारत एक भारत और स्रिष्ट भारत सरदार पटेल की इसी मोटो और इसी उद्देश को पूरा करेगी ये ट्रेन सरदार पटेल की जैन्ती 31 अक्टूबर को है और कुछ इस अंदाज में मुजफरपूर एमदा सरदार पटेल की जैन्ती पर पुरानी ट्रेन को नए अंदाज में चलाए जाएगा 31 अक्टूबर को और ये मुजफरपूर से शुरुआत होगी इसकी 31 अक्टूबर को ये ट्रेन जो है इसमें LHB कोच लगाए गया ये ट्रेन पहले से चल रही है लेकिन 31 अक्टूबर से ये नए अंदाज में चलेगी और इसमें जो है वो LHB कोच इसमें लगाया गया है और ये 15279 और 15270 नंबर की ये ट्रेन होगी जो पहले से चल रही है और सरदार पटेल की जैन्ती पर ये तोफ़ा रेलवे जो है देने जा रही है मुजफरपूर और एहमदाबाद के बी कोटिंग की गई है खास कोटिंग और बेहदी आकर्शक लुक है बेहदी मनमुःक uppий जानदार जो है वो कोच है और इसके अंदर भी ये लहपुरुष सरदार पटेल की जो ये बताएगी कि सरदार पटेल ने किस तरह से देश को एकता के सूत्र में पिरोया और ये रेलवे ने इसको ट्विटर पर इसको शेर किया है इस तस्वीर को जो हम आपको शेर कर रहे हैं तो ये ट्रेन मुझफर पूर अहमदाबाद जो मुझफर पूर से ये रात 9 बच कर 20 मिनाट पर खुलती है और ये हाज़ीपूर होते हुए ये एहमदाबाद पहुंचती है तीन दिन का सफर होता तीसरे दिन ये सुबह नौ बजे पहुंचती है तो कुछ इस तरीके से ये इसका टाइम टेबूल होगा जो पहले से चली आ रही है लेकिन अब ये ट्रेन जो है वो ने अंदाज में चलेगी जिससे कि आम लोगों को इससे फाइदा होगा तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए सबस्क्राइब कीजिए कुछ और खबर कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगा आप बने रहे हमारे साथ देखते रहे दर्मा का रख शुक्रिया